स्टूडेंट्स, अब हम methods of gene transformation in plants को डिस्कस करते हैं। वो कौन सा मेथड्स है जिनके ज़रिए हम प्लांट्स के जेनेटिक मटेरियल के अंदर चेंजेस लेकर आ सकते हैं और प्लांट्स को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स बना सकते हैं। तो gene of interest is introduce into a single or few plant cells. हम चेंजेस जस्ट एक सेल में कर रहे होते हैं या फ्यू प्लांट सेल्स के अंदर हम चेंजेस लेकर आ रहे होते हैं, उनके अंदर हम अपनी जीन ऑफ इंटरेस्ट को इंसर्ट कर देते हैं। These transgenic cells are regenerated into a suitable culture medium. और फिर उन सेल्स को हम बोलते हैं ट्रांसजेनिक सेल्स, क्योंकि उन सेल्स के पास हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट मौजूद होता है। तो इन सेल्स को फिर हम कल्चर मीडियम के ऊपर ग्रो करवा देते हैं। ये सेल्स माइटोटिकली डिवीजन स्टार्ट कर देते हैं और इसके रिजल्ट में फिर बनता है कैलस। तो उस कैलस की हम सब कल्चरिंग भी कर सकते हैं। तो इस कैलस या इसके सब कल्चरिंग के रिजल्ट में जो प्लांट्स बनते हैं तो उनको हम बोलते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट्स। तो these transgenic plants are formed by successful tissue culture. तो इस तरीके से टिश्यू कल्चर के ज़रिए हम अपने प्लांट्स को ट्रांसजेनिक बना सकते हैं। और फिर इस ट्रांसजेनिक प्लांट्स के आगे जो नेक्स्ट नेक्स्ट जनरेशन बन रहे होते हैं तो वो भी ट्रांसजेनिक प्लांट्स कहलाते हैं, क्योंकि उनके पास भी हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट मौजूद होता है। तो ये हमने वो मेथड पढ़ा जिसके ज़रिए हम प्लांट्स के जेनेटिक मटेरियल को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए हम टिश्यू कल्चर का मेथड यूज़ कर रहे होते हैं। अब हम कुछ ऐसे क्रॉप्स के बारे में पढ़ते हैं that are approved by agriculture. Some agriculturally approved transgenic crops. ये वो क्रॉप्स हैं जिनको एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने कल्टीवेशन के लिए अप्रूव किया हुआ होता है। In 2010 to transgenic crops are cultivated world wide on about 148 million acres, 587 million hectares land by about 5.5 million farmers. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने बड़े लैंड के ऊपर ये कल्टीवेशन की गई थी और कितने ज़्यादा फार्मर्स ने इनकी कल्टीवेशन में पार्टिसिपेट किया था। तो अब यहाँ पे उन क्रॉप्स के नाम मेंशन है। उसमें आ जाता है राउंड अप रेडी सोयाबीन। ये सोयाबीन का एक जेनेटिकली मॉडिफाइड वर्जन है। Freedom to squash, squash पेटा कद्दू का ये मॉडिफाइड वर्जन है। High lauric rapeseed, canola, canola जिससे हम ऑयल ले रहे होते हैं तो उसको भी जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है। टोमेटोज़ को भी जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है और उन जो मॉडिफाइड वर्जन्स हैं तो उनका नाम रखा गया है फ्लेवर सेवर, या उनको हम एंडलेस समर कहते हैं। ये अक्सर ऑब्जेक्टिव में आ जाता है कि टोमेटो का जो मॉडिफाइड वर्जन है उसका क्या नाम है, तो फ्लेवर सेवर या endless summer. During 1995, full registration was granted to BT gene containing transgenic crops in USA. जो हमने BT gene की बात की थी कि ये बैक्टीरिया के अंदर मौजूद होता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर, और ये जीन रिस्पॉन्सिबल होता है क्राई प्रोटीन फॉर्मेशन के लिए। ये वो प्रोटीन्स होते हैं कि जो अगर इंसेक्ट की गट के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर एक्टिव हो जाते हैं और उन इंसेक्ट्स के गट के अंदर परफोरेशन कॉज कर रहे होते हैं। तो यही जीन हमने उठाकर ऐसे क्रॉप्स के अंदर इंट्रोड्यूस किया हुआ है जिन क्रॉप्स को बहुत ज़्यादा ख़तरा रहता था डिफरेंट इंसेक्ट से।
तो अब ये जो जीन है, ये अब हमने चूँकि उन क्रॉप्स के अंदर इंट्रोड्यूस करवा दिया है, इसलिए अब हम उन क्रॉप्स पर स्प्रे नहीं कर रहे होते हैं, हम उन क्रॉप्स पर केमिकल्स नहीं अप्लाई कर रहे होते हैं ताकि उनके ऊपर जो अटैक करने वाले इंसेक्ट्स हैं वो किल हो सके। बल्कि ये जो क्रॉप है ये अपनी प्रोटेक्शन खुद करता है, इसकी बॉडी में भी फिर वो प्रोटीन बनने लगते हैं जो कि बैक्टीरिया बना रहा था, तो ये प्रोटेक्टेड रहता है डिफरेंट टाइप के पर्टिकुलर इंसेक्ट्स की अटैक से। तो अब इन बीटी जीन कंटेनिंग ट्रांसजेनिक क्रॉप्स में आ जाते हैं न्यू लीफ पोटैटो, ये पोटैटो का मॉडिफाइड वर्जन है, मैक्सिमाइज़र कॉर्न, बुलगार्ड कॉटन, इस कॉटन के अंदर हमने ऐसा रेजिस्टेंट जीन इंट्रोड्यूस किया हुआ है जो कि रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा होता है इस कॉटन को बुल वर्म से। ये स्पेसिफिक टाइप के वर्म्स हैं जो कि इस कॉटन के पौधे को बहुत ख़राब कर देते हैं। तो ये हमने पढ़ा डिफरेंट टाइप के एग्रीकल्चरली अप्रूव्ड क्रॉप्स के बारे में। और हम कहते हैं कि जब ये हम मॉडिफिकेशन कर देते हैं तो इसके बाद गवर्नमेंट इसको अप्रूव करती है, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो उसको अप्रूव करता है। अगर ये अप्रूव हो जाते हैं तो तभी इसको हम कल्टीवेट कर सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर इसको नहीं अप्रूव करता है तो तब हम इसकी कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को कोई ख़तरा लग रहा होता है कि अगर हम ये ट्रांसजेनिक Plants इन्वायरमेंट में ले आएंगे तो इससे इंसानों को नुकसान पहुंच सकता है या इससे बाकी बाकी एनिमल्स को नुकसान पहुंच सकता है, तो फिर उसको बैन कर दिया जाता है, उसको फिर कल्टीवेशन की जो है इजाज़त नहीं दी जाती है। लेकिन अगर वो इन्वायरमेंट के लिए सूटेबल रहते हैं, सेफ़ रहते हैं, बाकी बाकी ऑर्गेनिजम्स को और इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा रहे होते हैं बल्कि फ़ायदा दे रहे होते हैं, तो फिर उनको परमिशन दे दी जाती है। तो ये जो BT gene containing different crops है तो इनकी बहुत लार्ज स्केल पर कल्टीवेशन की जाती है और ये अप्रूव भी है गवर्नमेंट से।